Hey guys welcome back to our YouTube channel digital शिक्षा दोस्तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से किसी वीडियो को अप्लोड करते वक्स उसके एडवांस सेटिंग्स पर ध्यान दियाना चाहिए ताकि अपने जो चैनल है अपने जो वीडियो अप्लोड कर रहे हैं उस चैनल पर उसके मैकसिम व्यूज म scent के मैकसिम सब्सक्राइबर मिल सके तो ये सारी चीज़े अपने हमने लास्ट वीडियो सेटिंग में सारी चीज़े ति आज क्या हम सिखने जा रहे हैं आज हम सिखने जा रहे हैं किसी भी चाइनल के लिए टायटल और उसके टैग्स जो है उसको कैसे सर्छ करें मतलब यह होता है कि आप जब अपना वीडियो तयार करते हैं तो उसके लिए आपको टाइटल और टाइग्स बहुत इंपोर्टेंट होता है अपके जो लो आपके जो सेंव आपके जो वीडियो माक्सिम लीरीश ब्रेयार करना उतंतों करें vaić क्षेव typically रीच आउट हो सब्कारते हैं अब क्षेव कि आपने कहीं भी ऐस्की जैश मेंने आएगा, मैं इस वीडियो को जल से जल्द बहुत कम समय में आपको यह समझाने के कुशिश करूँगा कि किसी भी चैनल के लिए टैग्स और टाइटल किस तरह सी इंपॉर्टन्स है दोस्तो सबसे पहले हम यह जानते हैं कि टाइटल और टैगिंग होता क्या है दोस्तो हम एक दूसरी को नाम से बुलाते हैं कोई राहूल कोई कृष्णा या कोई कुछ नाम से बुलाते हैं वैसे भी किसी चैनल के लिए उसके जो टैग्स तरह टाइटल होते वह उसका नाम होता है जो उसका tagging होता है उसका internal name होता है क्योंकि आप जब किसी भी जब नाम सर्च करते हैं जो आप पढ़ते हैं वहां पर जो search करते हैं वह search उसका tagline होता है वह storage YouTube को store करता है और उसके tagging के हिसाब से जो वीडियो को है वो आपको search करके आपके सामने रखता है और title आप set करते हो क्योंकि जब आप tagging में आप उसको search करते हो तो आपके सामने उसी tagging से relevant आपके सामने title आता है वो title को ही देखकर आप video open करते हो दोस्तो title और tags के अलावा जो तीसरा सबसे most important factor होता है वो होता है आपका thumbnail तो thumbnail तो मैं आपने आने वाले वीडियो में आपको मैं बता दूँगा कि किस तरह से बनाना होता है तो आज हम देखते हैं कि title और tags किस तरह से matter करता है किसी भी वीडियो के लिए दोस्तो आपको बता दू कि जो यह tagging होती है यह tagging के वज़े से ही video viral होते हैं हमने बहुत जगे पर देखा है रोज कोई ना कोई तो वीडियो जो होती है ट्रेंडिंग करती है वो ट्रेंडिंग उसके वाइरल के उसके टाइगिंग के वज़े से ही होता है दोस्तो आप जब हमेशा video upload करते रहते हो कुछ अलग सा tag यूज करते रहते हो तो यह tagging ही होती है जो आपके video को वाइरल करती हो दोस्तो सिफ एक video वाइरल और आपका channel हो तो tagging बहुत important है दोस्तों tagging पे कभी भी कोई भी किसी भी प्रकार का जो negligence है वो मत करना हमेशा comment tagging भी यूज मत करना क्योंकि जैसे आप नहीं-ने tag use करते चाते हैं आपके searches के जो maximize हो जो लोग अलग-लग search करते रहते दोस्तों तो आप जब उस चीशू को follow करेंगे तो ब before adding any tags आप दूसरी के tags को समझी कोशिश किये कि वो tagging क्या डाला है क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि आप जब दूसरी वीडियो में जहा रहे हो जो आपसे काफी पुराना वीडियो चैनल है तो आप उसकी experience ले सकते हो उसके tagging को समझ सकते हो ताकि आप वो tagging को डाल सकते हो और उसका फाइदा आप अच्छे से उठा सकते हैं अब भी बात करते हैं अगर tagging की तो tagging दोस्तों टीन तरह के होते हैं पहला tagging होता है दोस्तों long term दूसरा short term और तिसरा short form में होता है तो long term में क्या होता है दोस्तों कि अपना एक channel है जैसे अभी ये channel है टीडिटर इंफर्मेशन इनहें हो जाता है मेरा कॉमन डिजिल शिख्षा मैं कॉमन तैग है जो मिझे हमेशा यून्हां करना है In das जो आपका लॉंग टम यह टैग्स है उसको तो आपको बिल्कुल एड करना चाहिए क्योंकि यह जो आगर आप एड करोगे लॉंग टम तो आपके आने वाली अपकमिंग वीडियो में भी वह अप्लोड होता जाएगा और वह अपना जो उसका गूल है जो कॉमें है वह हमेश इसका ठीक है अभी मेरा डिजिटल शिक्षा तो अलग है और यूटूब अलग है पर मैं यूटूब में आप वीडियो अपलोड कर रहा हूं तो मैं चाहूंगा कि मैं इससे रिलेटेड टैगिंग डालू क्योंकि मेरा यूटूब चैनल के उपर मैं अपना वीडियो बना तो टैगिंग के हिसाब से उसको वह प्लैटफॉर्म पर वहां पर दिखाई देगा तीसरा आता है शॉट फॉर्म दोस्तों आपको पता है कि कुछ लोग पूरे सेंटेंस नहीं करते हैं जैसे कि किसी ने सर्च किया हाव तो गेट 1000 सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर वह प थो आपने देखा होगा कि आप दूसरे भी वीडियो चानल आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि अलग अलग टरीका बताया गया है कर अलग तरीका बताएगा कोई एक अप्लिकेशन के थू बताएगा तो सब लोगों का अपना अलग अलग है अउसाई मैं यहां पर अगर एक परफेक्ट टैग लेते हो और एक परफेक्ट टाइटल सूर लेते हो तो दोस्तों वो किस तरह से अभी जैसे हमने लास्ट वीडियो में अपने एक जो 6 अपने लिखा था 6 टॉप 3 टूल्स उसमें हमने थमने तो यूज कर लिया था बड़ टैगिंग और हमने उसके उपर जो एक्स्टर एक्टिविटीज करनी थी वो कुछ भी एक्टिविटीज नहीं की है जिसके बदले आप देख सकते हो इसको सिंगल व्यूस तक नहीं मिला है अगर हम इसी पर स इसका जो है थमनेल इससे काम नहीं बनता दोस्तों इसको और बहुत सारे प्लेटफॉर्म पर बहुत सारा काम करना पड़ता है ताकि यह जो चीजे है वह वाइडल हो सके तो इसके बारे में तो मैं जरूर आपको मैं बताऊंगा बट आज हम बात कर रहे हैं यूटूब की क्योंकि अगर algorithm आप नहीं समझोगे इसकी movement तो यूटूब वही सिखता है जो हम उसको समझाने की कोशिश करें जैसे अभी हमने बात किया था 1000 सब्स जब आप सब्सक्राइबर और सब्स दोनों टैगिंग यूस करेंगे तब यूटूब को पता चलेगा कि सब्सक्राइब सब्सक्राइबर सब्स लिखोगे तो automatically कुछ समय के बाद में वह आपको उससे चैनल जो वीडियो अपने सर्च किया वह दिखाई देने लगता है साथ में दोस्तों आपने शायद यह कभी observe किया होगा कि जब आप कोई वीडियो प्ले करते हो जैसे आपने क्रिकेट का वीडियो जो है वह प्ले किया तो वीडियो जैसे ही पांच-दस मिनिट में जब एंड होने लगता है तो दूसरा वीडियो जो होता है या तो आपका ह सर्च करें तो टेमीज दिखाई देने लगे क्योंकि आपने जो कीवर्ड यूज किया हुआ है वह बहुत इंपोर्टेंट है और उसी हिसाब से ही आपको सर्च देता है तो टैक्स का दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि टैक्स किस तरह से बहुत इंपोर्टेंट है क किसी भी चैनल के लिए किसी भी वीडियो के लिए क्योंकि अगर यह मिस कर देते हो तो आपका व्यूस तो होना इंपोसिबल रहा तो चलिए आज हम देखते हैं कि किस तरह से किसी वीडियो के टाइगिंग को हम सर्च करते हैं और उसके लिए एक अच्छा सा टाइगिंग और उसके लिए टाइटल जो है वह हम सेलेट करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम एक Google के पेज पर आ जाते हैं Google के जो में पेज है यहां पर हम आते हैं यहां पर हम एक पर टाइप करते हैं हाउ तो गेट 1000 सब्सक्राइबर दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर टाइगिंग के नाम पर यह अल्रेडी मुझे कितने सारे टाइगिंग दे लिया है अब मैं क्या करूंगा कि मैं नोट पैड ले लूँगा या तो मैं अपने लप्टॉप या जो कॉम्पूटर है आपकी स्क्रीन पर में उपन कर लूँगा या फिर मैं हैंड जो हाड़ बूक है अपने पास रखूंगा और उस सारी चीज़ों को नोट डाउन करूँगा सारी क्योंकि दिखाया क्योंकि यहां पर उसने सब डालते ही मुझे सब्सक्राइबर के लिए फुल फॉर्म दे दिया और दे दिया है कर दूँगा और कुछ मैंने जो अपलोड किया है वीडियो के लिए उसके लिए कर दूँगा क्योंकि यह टैगिंग उसी के उपर रन करेगी और आपको मैक्सिमूम व्यूज दिलाएगी यह तो हो गया एक तरीका दूसरा तरीका दोस्तों होता है कि अगर आप वीडियो अगर ऑप देखोंए तो यूट्यूब के खुद प्लेटफोर्म पे वो आपको अलाउ करेगा स्वाइग करने के लिए तो अगर आप यूट्यूब के मेंट पेच पेंट हो और एक सेटेट यूटूब के अगर अगर मेंट पेच पेंगा आते हो तो यह एक वीडियो के यहां पर हम चैनल सर्च करते हैं यहां पर हम डालते हैं जो हमने वहां पर सर्च किया सेम यहां पर हमने डाल दिया यहां पर डालने के बाद में सेम जैसे गुगल ने अल्गरिधम को कैप्चर करके मुझे टैक्स को प्रवाइड किया था बिल्कुल दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि इसको किवर्ड भी कहा जाता है इसके पीचे रिजन क्या है किवर्ड क्यों कहा जाता है क्योंकि जब हमे unf хорошо देना होता है हम bogstar में उस चीज को search करते है अब गूकल क्या करता है जो भी चीजे हम search करते उसका एक data base बना लेता है और back end में उसको save कर लेता है अब वो क्या होता है कि हम कोई चीज को धून रहे हैं तो लोग तो उस चीज को समझनी कोशिश करते है कि actually बंदा ढूंग किया रहा है ताकि वो चीजे वो बना सके और upload कर सके तो उसी हिसाब से customer oriented चीजे हो जाती है और साथ में अपना काम भी बन जाता है तो यहाँ पर मैं अगर जब डाल रहा हूं how to get 1000 तो यह सारी चीजे मुझे बता रहा है how to get 1000 सब्सक्राइबर डालना पड़ेगा मुझे आप सब्सक्राइबर डालते ही मेरे जो relevant हो सचेस है वो सारी चीजे आ गई है यहां पे in Tamil in Malayalam in one day fast latest सारी चीजे आपको पाच मिनिट में 10 मिनिट में सारी चीजे आप देख रहे हो जो impossible task है वो भी सारी चीजे यहां पर आ गई है तो यह सारी टैक्स को मैं फिर से note-down कर लूँगा मेरे सारे वो Google से जो मिले हैं और जो YouTube से मिले हैं सारी टैक्स को मैं एकठा करूँगा उस पर research करूँगा and then I will decide and categories complete अब दोस्तो यह तो tagging हो चुका है अभी यहां पर मैं क्या देख रहा हूँ यहां पर अगर मैं नीचे देखू तो इसमें कैसा होता है दोस्तो कि आप तो कुछ tagging तो आप decide कर लेते हो पर कुछ decide आप नहीं कर पाते हो या कुछ ऐसे होता है कि आप सोच रहे हो कि यह सब करने से अच्छा में comment दोस्तो क्या होता है कि आज का जो समय है वह बहुत fast moving है आपके पास इतना समय नहीं कि आप एक वीडियो का channel जो है आप एक एक खुद ही tag create करें अलाकि create करना और खुद का main use करना टैगिंग के लिए तो सबसे जाधा important है कि इससे अच्छा तो कुछ होई नहीं सकता मगर इतना समय नहीं होता आपने को कही सारे वीडियो बनाने होते हैं कही कुछ काम करने होते हैं तो अपने को इतना समय नहीं मिल पाता कि हम सारे वीड आप सभी इन टैग्स को note-down कर लिए आपने कभी अगर विडियो बना रहे हो तो commonly जो टैग्स यूज करना चाहिए वो सारे आप यूज कर सके कुछ मैं टैग्स आपको बता रहा हूं यह टैग्स बहुत important है और आप से request करता हूं कि आप भी अपने टैग्स में जो भी डालना मत बुलिए यहाँ पर मेरा नाम है डिजिटल शिक्षा चैनल का नाम है तो यहाँ पर मैं डिजिटल शिक्षा जरूर डालूंगा यह में किसले कर रहा हूं डिजिटल शिक्षा डालने के लिए क्योंकि जब आप डिजिटल शिक्षा डालते हो बार-बार तो आप जब वीडियो खतम करते हो, कोई आपका वीडियो देखेगा, तो definitely जब suggestion box में आपका ही अगला वीडियो उसको दिखाई देगा, तो digital शिक्षा, digital शिक्षा करके आपका branding भी बन रहा है, साथ में सामने वाले viewers को आपका ही channel दिखाई देगा, अगें इससे आप ही benefit में रहते हो, दुस्तरा आता है, आप नहां पे डाल दीजिए in 2020, दुस्तों क्या होता है कि यह जो वीडियो है, हम लोग देख रहे हैं, कुछ वीडियो 2012 में बना डाले रहते हैं, कुछ लोग 4 साल पहले डाले हैं, कुछ लोग 5 साल पहले डाले हैं, देखें, ना कि पुराने वीडियो देखें, क्योंकि चीज़े चेंज हो गए रहते हैं, अल्गोरिधम चेंज हो गए रहते हैं, तो पुराने वीडियो देखके वैसे भी कोई मतलब नहीं है, तो जब आप 2020 डालोगे, तो यूसर तो समझ में आएगा, कि यह जो वीडियो 2020 के अलावा, अगर मैं आपको पूलू, तो हमेशा, लैंग्वेज को बहुत इंपॉर्टेंस देना चीए, जब आप डालते हो, तो इन हिंदी, अगर हिंदी में वीडियो बना रहा हूं, तो इन हिंदी डाल दूँगा, अगर आप इंग्लिश में बनाना चाहरे हो, तो इ अगर कोई वो लर्नी के फैक्टर से बोल रहा है कि, हाव तो मोनिटाइज यूटूब चैनल इन हिंदी, तो वीडियो उसको हिंदी में दिखाई देगा कि, यूटूब में चैनल कैसे मोनिटाइज करना है, वो हिंदी में इंफॉर्मिशन प्रवाइड करेगा, वो कैसे हि वो चीजे काम करेगी, एक चीज है जैसे कि हम यहाँ पर सर्च कर रहे है, बार बार हाउटू वर्ड का यूज कर रहे है, दोस्तो हाउटू इस अलसो वन आप दे मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल इन यूटूब, एस वल एस फेसबूक, तो हाउटू भी मैं यहाँ पर आप में हम देख लेते हैं कि किस तरह से चैनल के कहां पर आपको जाके आपने चैनल में चले जाएए, यूटूब चैनल में जाने के बाद में आपने जो वीडियो अपलोड किया है, वहाँ पे एक बार क्लिक किजिए, क्लिक करने के बाद वीडियो आपके सामने ओपन हो जाएगा छालो हो जाने लगेगा नीची आना है आपको पर आप के सामने उपन हो जाएगी आपको यहां पर टाइटल रिसाइड करना है तो यहां पर यह वीडियो का मैंने अप्लोड किया हुआ है Top 6 Free Tools for Content Writing 2020 का मैंने डाल दिया जैसे आपको बताया था यहाँ पर मैंने Pi यूज किया है जो कि डिवाइड करता है किसी भी टाइटल को यहाँ पर डिजिटल ग्यान दे दिया यहाँ पर मैंने मेरा चैनल जो है Digital शिक्षा यहाँ पर मैंने डाल दिया दोस्तों डिस्रिप्शन में आपको बताया था कि यहाँ पर डाल सकते हैं कि आपके वीडियो की बारे में बता सकते हैं थोड़े में यह वीडियो किस से रिलेटेड है, आपको कुछ male information देना हो कोई link देना हो आप provide कर सकते हो इसमेर को आपको लगता है कि आपको आपका ही अकाउंट है वो बिजनस प्रोफाइल के लिए है और आप चाहते हो कि कोई आपसे कॉंटाइक करें कोई कस्टमर साप से कॉंटाइक करें आप यहां के अपना बिजनस डीटिल दे सकते हो आपको आपको वहां के प्रोवाइड कर सकते हो इसके बाद में आता है टैक्स टैक्स में मैंने आपको बताया आपके चैनल का नाम नहीं बुलना है आपको 2020 डालना है इन हिंदी इंग्लिश अगर आप यूज कर रहे हो और सबसे इंपोर्टेंट हाउ टू क्योंकि हाउ टू से ही। चीजे उस हम सिखने वाथी चीजrees वाती ही होती है, जैसे यह आपने टैक्स किया है आप कहीं बीसको कॉपी करको यह सेव कर सकते आप अपने यहां पर आपने आने वाले समय होने में दो यूज करो अप्यां कि करके इसको सेभट प्ल handles on the app करने के बाद आपको यहाँ पर save भी क्लिक करना है दोस्तों जैसे आप save भी क्लिक करेंगे आपके सारी settings जो है वो save हो जाएगी और यह published हो जाएगी यहाँ पर देखिए जैसे आपको मैं बता दूँ जो भी आप कभी भी setting कर रहे होना है इसको लाइव चीज़े होती है आप जैसे चीज़े करते ह लाइव होती जाती है तो जब आप सारी settings कर लेते हैं उसके बाद आप इसको पब्लिक करें और उसके बाद में आप save करें तो क्या होता है कि आप जो भी update कर रहे हो एक बार सारी settings की complete होने के बाद और YouTube में होने के बाद ही वह published होगी क्योंकि आप रहे हमको वीडियो upload करना होता है उसके बाद में tagging करते हैं इसके बाद में हम उसके thumbnail create करते हैं बहुत सारी सारी चीज़ा आ जाती है उसमें तो इसको एक गंटे का समय लग जाता है तब तो वो वीडियो अप्लोड हो सकता है कि हम आई चाय रहे हो हम आज यूठीव करने के वाद ही उसको जो है जो पब्लिक में रखेंगे तो दोस्तों आज हमने देखा कि टाइटल और टाइक्स कैसे सर्च करना है हमें उसको अपने वीडियो में कैसे अप्लोड करना है सारी चीजे हमने आज की वीडियो में देखा उमीद है आपको हमारा जो यह वीडियो है बहुत पसंद आया होगा और आप जो सर्च कर रहे थे जो जानना चाहते थे वह सारी इंफरमेशन यहां पर अवेलेबल हो चुकी होगी हाला कि अगर मुझसे कोई मिस्टेक हो गई हो या कोई चीजे बताना मतलब आप अगर कुछ जानना और चाहते हैं इससे रिलेवेंट तो आपसे रिक्वेस्ट है थैंक यह वर वचिंग आर चैनल